हेलो एब्रीवान सास्री काल सारे आनू थोटा बहुत-बहुत स्वागत आज दी क्लास्ट आज आपा करें जा रहे हैं पंजाब स्कूल एडुकेशन पूर्टी गैर्मी क्लास्टी किताब वल्कम लाइफ स्वागत जिन्देगी और दा चौथा पार्ट ग्रुप रिस्पेक्ट समू सत्कार ते इससे विच आपा पढ़ांगे इस दा चाप्टर दा पार्ट भी जो की है सेल्फ एस्टीम दा रेलेटेड उन सेल्फ एस्टीम लो आपा पंजाबी दे विच कहने हैं स सक्षियत निर्मान लेई एक तरीके दिनाल स्वे मान नू विक्सित कारना सेकंड तु रिलाइस दे लाउस दू ओवर सेल्फ एस्टीम ते जादा स्वे मान कारन होई नुकसान दा भी जड़ा अंदाजा है उदा एसास राना कई बार अपने उते मान जादा ही हो जाना है थी दे करके बहुत नुकसान हुं थार्ड तु इंकारिश्ट स्टूडेंट्स लो मोटिवेटेड पियर्स तु बी आट पार विद अधर्स विद्यार्थियान नू जड़े कट प्रेरित साथी है गेने उना नू उत्ते चकना अपने पराबर लेके आना ते उना दे विच समझता है चलो पढ़ देया इसनो एथे लिखे है सेल्फ एस्टीम is actually another name for a person's intuitive ability स्वेमान असल विच एक व्यक्ति दी अनुपवी जड़ी योगता है गी है उसना दुज्जा ना है गाई This means how much a person knows about himself and how important he considers himself इस्दा मतलब एए है कि एक व्यक्ति अपने बारे किना जानदा है अते ओ अपने आपनों किना महत्व कून समझता है जरूरी समझता है Psychologists use the word self-esteem to mean how much we like ourselves ते जड़े मनुविज्ञानिक है गे ने उस्वेमान शब्दी वर्तो इसलई कर दे हैं कि असी अपने आपनों किना पसंद कर दे हैं उस बारे जानकारी कठी कर सकर A person with high self-esteem behaves better in many social aspects ते उच्छ स्वेमान वाले जड़े व्यत्ती है गे ने ओ कई समाजेक पहलुआ वेच बेहतर विवहार कर देने क्योंकि उननों अपने उत्ते मान हुन्द है As his ability to work increases, he feels more responsible and becomes a better citizen हुन जिवें जिवें उस ती कम करन दी जड़ी समर्था है ओ वद्धी रन्दी है ओ वदेरें जिम्मेदार में सूस कर दे अपने आपनों ते एक बहतर नागरिक बन जान दे देशते लेगी Self-esteem is an essential element in building the true personality of students Every student in the class should realize that many of his personality traits are different from the rest and that he is a responsible person of the society Class ते हर विद्धी आर्थी नू एएसास होना चाहिदा है कि उस ती सक्षियत ते कई गुण बाकिया नालों वक्रे हन अतियों समाचता एक जिम्मेवार व्यक्ती है At the school level, teachers can instill these qualities in the students in a number of simple casual ways So school पर दर्टे आपका कई सदारं तरीकिया देनाल विद्धी आर्थियां विच जिड़े गुण है गे ने भी अपने उते मान होना चाहिदा है परोसा होना चाहिदा है एहें पैदा कर सकते ने चलो एथे होड़ गलना दसिया गईया ने, पहला इनुन समझ लन दे है की की दसिया, एथे दसिया पॉजितिव प्रॉसेस, यानि जो में आपका कहने थे अभी वदिया एक पुरती करिया किवे रखनी है ओदे बारे, सब तो पहले है आपका कह सकने है जो है आपका पॉजित तरीक्य दिन आज चीजानु लागू किता जान दै ते जाद लागू वदिया किता जान दै ते गुड रिजल्ट आन दै क्या आन दा मतलब चंगे नतीजे आन देने ए सारा दा सारा पॉजिटिव प्रोसेस है गया यानि जे तुसी वदिया सोचते हो ता तो अधा कम अखीर तक वधिया ही होएगा उने अथे अक्टिविटि दसी गई है अल्ल दे स्टूदेंट्स अफ दे क्लास विल पार्टिसपेट इन दिस आक्टिविटि इस गतिवीदी विछ क्लास दे सारे विद्यार्थी पाग लैंगे दे विल पी गिवन सम्क्वेस्टिंज विच विज उनानू एथे जिमें कुछ सवाल दित्ते गएने ओ दित्ते जानगे जिना दा जवाब उनाने संखेप दे विच देन है जिमें पहला सवाल आएम वेरी हैपी वेन मैं बहुत खुश हुंदा कद ते मैं एथे उतर लिखे है वेन सम्वन प्रेजिस मी कैन दा पाव कोई मेर प्रशंसा करते हैं तरीफ करते हैं दुझा मैं फेलो स्टूदेंस से दाट मैं मेरे साथी विद्यार्थी कैन देने की मेरी इस चीज करन दा तरीका जड़ा है बहुत वदी है केडी चीज करन दा एक्स्प्लेइनिंग तू अदर्स दुझा नू सम्जान दा या तुसी कह स लग देओ फ्रेमिंग स्टूरी भी काड़ी बनांता तीजा मैं फैमिली इस वेरी हैपी वेन आए मेरा परिवार बहुत खुश हुंदा है कद खुश हुंदा है जड़ वेन आए हल्प सम्वन मैं किसे दी मदद कार दा या कार दी है या वेन आगेट गुड मार्क्स मेरे लग देवाद या नंबर आंते ने आए अगेज देवाद लोग देवाद आने अगे उस हिसाब देनाल टीचर नू अधय आपक नू आइडिया हो जाएगा भी बच्चे की सोच देने है ना उनना दी की सोच नी है गी है The teacher can ask some students to stand up and answer the questions ते अध्यापपक जड़े ने ओ कुछ विद्यार्थिया नू खड़े होके सवाल जवाब देन लेई भी क्या सकते ने क्योंकि हर बच्चे ने अपने अपने जवाब लिखने ने This will give them a sense of confidence ते जदो खड़े होके क्लास ते भी जवाब देन गे इस नाल उनानू आतम विश्वास जी जड़ी पापना है उगो वडेगी उनाविच अगे चाल दियाँ एथे इखोर activity दित्ती गई है activity 2 The responses of the students will be collected on the fact that how much they know about their classmates उनुते जो भी आपपा गतिविदी किती है ओहो जी ही इखोर गतिविदी दित्ती गई है ते रथे के हागे भी विद्यार्थियां दे जवाब इकठे किते जानगे कि ओहो अपने सेपार्थियां बारे किन्ना क जान दे है किने Everyone has certain natural innate qualities but sometimes we are unaware of these qualities सनुसारे नु पता है कि हर किसे विच कुछ कुछ कुद्रती गुण हुन दे ने पर कई वारसी है न गुणा तो अंजान हुन दे हैं खुष हुन दे है उस नाल सो गो इस गुणनो कायम रखन दी ओहो पूरी कोशिश भी कर दा थे जिम्मेदारी भी हो दी बद जान दी है है कि ने क्यूंकि मेरी तरीफ हुई है हर को यही सोच दा है भी हुन ऐसे गुणनो में कायम रखन है ते फिर ओहो इस गुणनो हो जोश देना विक्सित कर दा है इच स्टुदें इन दे क्लास विल बी आस्ट दो राइट इस नेम ऑन पेज क्लास ते हर एक विद्यार्थी नो एक पेज दे अपना नाम लिखन दे ले केहा जाएगा या पन्ने ते नाम लिखना है हर बच्चे ने Then the pages bearing the names of the students will reach every student one by one according to the role numbers or in any particular order मनलो सार्या ने एक एक पड़्ची ते या पेपर ते अपना नाम लिखता उस ते बाद फिर विद्यार्थी ने जड़ी नाम वाले पन्ने हैगे ने न और role numbers दे अनुसार हर एक class दे बच्चे नो गिता जाएगा Each student will read the name written on the page and write a positive sentence about that student according to his observation about that student ते हर विद्यार्थी फिर उस तो बाद जड़ी नो पन्ना मिलेगा कोई भी और उस पन्ने दे देखेगा भी किस दा ना लिखिया हुए है ते फेर उस जिसदा ना लिखिया हुए है उस दे बारे एक वधिया गाल जड़ी है किया है ओहो जड़ी उने देखी है उस बच्चे बारे उस पन्ने दे लिख देगा ते ए जड़ी गतिविती है एक उदो तक जारी रहेगी जड़ो तक सारे विद्यार्थिया ने सारे पन्ने आते एक एक वाक नहीं लिखता हुएगा मतलब सारे नू सारे आं बारे के एक वाक लिखन है ते जड़ी गतिविती पूरी हुएगी उस तुबार जड़ी अदे आपक ने ओहो सारे ते सारे पन्ने उनानू इक अठा करंगे ते हर विद्यार्थि नू बारी बारी अपने पन्ने जड़ा नाम वाला पन्ने उनू देखे कैन ये भी जो जो गल्नान यो क्लास दे सामने पड़ो Many of the good qualities of the students will have been written on the page देखो पन्ने दे उत्ते बहुत सारे चंगे गुण जड़े हैगे ने ओ लिखे होंगे बच्चे बारे When a student reads about himself, he becomes aware of some of his inner qualities that he might not have ever felt जड़ो कोई विद्यार्थी अपने बारे पढ़दा है उस पन्ने तो ताँ ओहो अपने जड़े अंदर ले कुछ गुण हैगे नहीं तो जानू हो जान्दा है जो शायद उसने कदे महसूस ही नहीं कितने होंदे Motivation and self-confidence will also be created in him ते उसे विच जड़ी प्रेड ना है आतम विश्वास को भी पैदा हो जाएगी If time permits जेहोर वक्त मिलिया The teacher can also ask some shy students to read out their pages in front of the class तादे आपक कुछ शर्मीले विद्यार्थियानू class विच्चो आपने जड़े पन्ने हैगे नूना नू पढ़न लहीं भी कहाएगे जड़े बच्चे बिलकुल ही अग्ये नहीं आंदे This will remove the hesitation of these students ते इस नाल एना विद्यार्थियानी जड़ी चिजख हैगी है वो दूर हो जाएगी And also create a sense of self-esteem in their mind That they are no less than anyone else एक ता चिजख दूर हो जाएगी ते नाल नी नाल उना विच्च आतम विश्वास भी पैदा हो जाएगा भी वी किसे नालो काट नहीं है किने क्योंकि जड़ कोई बच्चा बोली नहीं सकता उन्हों तुसी बोलन ली कहोगे तो होले होले करके उरे विच्च आतम विश्वास देड़ा है वो जागेगा एक और एक्टिविटी दित्ती गई है With the help of this activity The students can get to know much about themselves With the help of a questionnaire or statement table ते इस गतिविदी दी मददे नाल विद्यार्थी जड़ी प्रशनावली है गिया या statement table दित्ता हुया है उस दी मददे नाल अपने बारे कुछ होर भी चांड सक देया Students will be praised for answering their questions in the affirmative ते बच्चियां दी तरीफ भी होएगी जे ओ हां दे विच आंसर नू पर दे ना वी किसे गाल्दा जवाब साच दिन देने हां दिन देने And will be guided by the teacher if the students answer in negative ते जे का रो negative दे विच आंसर देने ता जिड़े अध्यापक नी उननानो guide करंगी उननानो मदद करंगी जी में अथे statements लितियां गईयाने एथे yes लिखे है एथे perhaps भी बिच बिच आले थे no पहली गल मैं अपने बारे लिखी है I can sing very well मैंनू भी मैं बहुत बदिया गालनी है थे मैं no लिखे है भी मैं नहीं कह सकती ठीक है सच लिखे है my classmates love my company भी मेरे जड़े सहपार्थी ने उनना नो मेरा साथ बहुत बदिया लगदा है हाँ ठीक ठीक मन लगदा है बदिया लगदा ही होना उनना नो मेरा साथ third I will surely achieve my goal in life भी मैं अपनी जिंदगी दे विच जो भी हासल करना चांदी है जो भी सोचा होया जिंदगी बारे और जरूर अचीव करांगी उस चीज नो जरूर हासल करांगी ते मैं दे बारे गाल लिखी है yes fourth I feel I am not very beautiful ते मैं नो लगदा है भी मैं जादा सोनी नहीं है गिया ते रथे में लिखिया है no मैं नो लगदा है भी हां मैं जादा सोडी है गिया कैंदा मतला भी मैं नो जहेजी में दिख दी अपनी उत्ते विश्वास है गैं पंजमा none of my classmates can play table tennis as good as I भी मेरे जड़े से पार्थी ने उना विचो कोई भी इनना वड़ी है table tennis नी खेड सागा जिनना मैं खेड दी है ते मैं answer लिखिया यह ऐसे एक आलता साच है भी मैं सब तो वड़ीया खेड दी है I have the guts to speak out my dislikes भी मेरे कोल अपनी जड़ी ना पसंद हैगी है चीजा उना बा मैं थोड़ा ची जगनी आँ गलना बारे बोलन ली 7th I rank much higher among the bright students of class 11th भी मेरा जड़ी गैर्मी जमादे विच जड़ा rank है गया ओ हुष्यार बच्चे विच आंदा या ओना तो उत्ते आंदा भी मैं भी हुष्यारा दी गिंती विच है गया yes the football team of my school lost the match because of my fault भी मेरे school the football team match हार गई ओ भी मेरे करकी मैंनू लगता है भी मेरी गलती है गी है विच भी चाले जया हिसाब है भी हाँ है भी नहीं भी ते इसे करके मैं परहाप्स मा कीता है all my teachers like me a lot भी मेरे सारे है अपक मैंनू बहुत पसांद कर देने ते मैं yes लिख्या इस दांस अगे ह गया after evaluating these activities एना गतिविद्यां दा मूल करन करके या इना नूते अनल देखके teachers will identify the students with low self-esteem जेडे अदे आपक ने ओहो एहे जे विद्या अर्थियां दी पछांड करंगे जिना विच कट है गया self-esteem या स्वेमान they will also warn the students with high self-esteem and self-confidence not to become arrogant जेडे का self-esteem रखते ने उना दी पछांटा दे आपक करंगे ना ले ओ बच्चेया दी भी पछांड करंगे जेडे अपने उते बहुत जादा मान कर देने जिना नू अपने उते बहुत जादा आत्म विश्वास है गया ते उना नू इक दैद देंगे वी एहे चेतावनी समझो वी जादा अहंकार भी मारा हुंदा है क्योंकि जे किसे दे वी जादा स्वेमारना जे आतम विश्वास हो जाए ता वो हंकारी बढ़नन दे वी जादा देर नहीं लग दी In this way, this mental aspect will be discussed at the class level with the help of one another in order to maintain mental balance ते इस तरह मानसिक संतुलन बनाई रखर दे लई ए जड़ी activity है एक लास दे विच डिसकस किती जाएगी इक दुझे दी मदद दे नाल तांकि सारेयां दे विच एक प्यार बढ़े आ रहे ठीक है बेटा ते एस ही गी आज दी क्लास मैं अमीद कर दिया था अनू चैप्टर समझा गया होएगा जो वीडियो बढ़िया लगी ता लाइक शेर सब्सक्राइब जुरूर करें आप फिर मिलांगे तिल देन ठेक केर बाबाई